नमस्कार व्यूअर्स, Beauty Indu में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी जादुई रेमेडी लेकर आई हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप जो है अपने बालों को 10 गुना तेजी से लंबा और घना बना पाएंगे। लगभग हर लड़की की दिल की तमन्ना होती है कि उसके जो बाल हैं वो लंबे हों, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हो पाता है आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी और पोल्यूशन की वजह से। हमें आजकल अच्छे से टाइम नहीं मिल पाता है कि अपने बालों के ख्याल रख सकें, उसको जो पोषण मिलना चाहिए वो पोषण दे सकें। और साथ ही साथ दोस्तों हम जब भी बाहर जाते हैं हम बस शैम्पू करके निकल जाते हैं और हमारे जो बाल हैं उसमें आसानी से पॉल्यूशन फंस जाता है, जो कि निकालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। और साथ ही साथ उसकी वजह से आपकी स्कैल्प पर गंद जमा हो जाता है, जिससे आपकी जो बाल है उसकी ग्रोथ रुक जाती है और बाल बढ़ने बंद हो जाते हैं और साथ ही साथ बाल जो है बेहिसाब टूटने भी लग जाते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप जो है अपने बालों का झड़ना टूटना रोककर उसको बहुत ही तेजी से लंबा और घना बना पाएंगे। जिस चीज़ से हम अपना नुस्खा बनाएंगे उसका खास इंग्रेडिएंट है दोस्तों प्याज। प्याज के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन होता है और साथ ही साथ इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स वाली प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके जो बाल हैं उसको लंबा बनाती है और उसे घना बनाती है और बालों का झड़ना टूटना रोककर उसकी जो ग्रोथ है उसको पक्का करती है। ये बालों की जड़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, बालों को रीग्रो करने के लिए ये बहुत ही बड़े तरीके से काम करती है। यहाँ पर हम प्याज का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, इसको आपको जो है इसका पेस्ट बना लेना है। इस तरीके से आपको जो है प्याज का पेस्ट मिल जाएगा। ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा गहरे कलर की प्याज का इस्तेमाल करें, ज़्यादा लाल कलर की प्याज का इस्तेमाल करें, उसमें अच्छा आपको जो है रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर आप ये दो चम्मच करीब तो ये प्याज का पेस्ट ले लेना है। और अब जो अगली चीज़ आपको इस्तेमाल करनी है वो है दोस्तों सरसों का तेल। यहाँ पर आपको एक चम्मच ही बस सरसों का तेल को ले लेना है। शुद्ध सरसों के तेल का आपको इस्तेमाल करना है। सरसों के तेल का हमने यहाँ पर इस्तेमाल इसीलिए करा है कि ये आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। बालों के जो सफ़ेद बाल होते हैं, कम उम्र में आपके जो ग्रे बाल हो जाते हैं, सफ़ेद बाल हो जाते हैं, उसे दूर करने के लिए सरसों का तेल बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है, क्योंकि इसके अंदर जो है दोस्तों फैटी एसिड होता है और अमीनो एसिड मौजूद होता है। तो यहाँ पर इस तरीके से अब आपको इसे चला लेना है। दस से पंद्रह सेकेंड तक आप इसे अच्छे से चलाइए और उसके बाद हमारा जो नुस्खा है वो बनकर तैयार हो जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस नुस्खे का इस्तेमाल किस तरीके से करना है। अपने बालों को अच्छे से कंघी करके आपको अच्छे से अपनी जड़ों पर इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है। जड़ों पे 10 से 15 मिनट तक मसाज कीजिए और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट के लिए इसे इसी तरीके से छोड़ दीजिए और उसके बाद आपको जो है अपने बालों को वॉश कर लेना है। और ऐसा हफ्ते में चार दिन करते करते आप देखेंगे कि आपके जो बाल हैं बहुत ही ज़्यादा लंबे होने लगे हैं, घने होने लगे हैं और बालों से झड़ते हुए बालों की समस्या और सफ़ेद बालों की समस्या बिल्कुल दूर भागने लगी है। तो ये था मेरी तरफ से आप लोगों के लिए आज का नुस्खा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और प्लीज हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके साथ लाते रहें जो आपसे मिस ना हो। मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।